हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
नमस्कार। jyotish gyan में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज हम बात करेंगे धनु राशि की sagittarus. सितंबर के महीने में हम क्या उपाय करें, क्या दान करें और किन किन बातों की सावधानियां बरतें, आपके राशिफल में ये सारी चीज़ें आएंगी। दर्शकों, सितंबर का महीना बहुत ही अनुकूल है। विशेष प्रकार की पूजा अर्चना साधना करने का शुभ समय है। भगवती की साधना से रूबरू होने का एक विशेष समय है। चार नवरात्रों में विशेष नवरात्र, आश्विन मास के नवरात्र बहुत बड़े नवरात्र होते हैं। उनतीस सितंबर का प्रथम नवरात्र है, शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा और आपका विशेष शारदीय नवरात्र। चौदह सितंबर से आपके श्राद्ध लगेंगे। पूर्वजों से विशेष प्रकार का आशीर्वाद लेने का विशेष समय। इसी महीने हम अपनी राशि से संबंधित यदि उपाय करेंगे विशेष लाभ आएगा। देखो दर्शकों, जिन जातकों की धनु राशि है, sagittarus राशि है, वो क्या समझें, कैसे उपाय करें। सबसे पहले तो ये समझ लें, जो हम राशिफल बताते हैं वो हमारा आपके लग्न के ऊपर आधारित होता है। आपके लग्न में यदि धनु राशि विद्यमान है तो उनके लिए ये बहुत काम की बातें हैं और उनके लिए ही ये विशेष उपाय है। बात करते हैं सबसे पहले छात्र वर्ग की। धनु राशि से संबंधित जो जातक हैं उनके लगन में ही शनि और केतु विद्यमान हैं। सप्तम भाव में राहु विद्यमान रहेंगे। साथ ही नवम भाव भाग्य स्थान में दस तारीख तक करीब करीब सूर्य बुध शुक्र मंगल एक साथ। दस तारीख के बाद दसम भाव में आपके व्यापार के रूप में देख लें, किसी भी रूप में देख लें, सूर्य बुध शुक्र मंगल एक साथ। और हाँ, इस महीने चार राशियों का विशेष परिवर्तन एक ही राशि में सुन लें। 10 सितंबर को शुक्र कन्या राशि में, 11 सितंबर को बुध कन्या राशि में अपनी राशि के, और शुक्र नीच राशि के। 18 सितंबर सूर्य भी कन्या राशि में, 26 सितंबर मंगल भी कन्या राशि में। देखो कितनी बड़ी बात है। ऐसा पर होता रहता है, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी शुक्र का नीच राशि में जाना और वहीं बुध का उच्च राशि में रहना, एक माइनस और एक प्लस। छात्र वर्ग की बात कर रहा हूं सबसे पहले। स्टूडेंट वर्ग के लिए ये महीना अच्छा है। आप किसी बड़ा कंपटीशन कर रहे हैं, कोई बड़ा ऐसा एग्जामिनेशन इस महीने आपका एग्जाम आ रहा है, आपके लिए शुभ है, आपके लिए अच्छा है। दिल लगा करके मेहनत करिएगा, सफलता मिलने के पूरे पूरे चांस है। एक चीज़ और, हम राशिफल बताते हैं, लेकिन कई बार आपकी दशा, महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा, इसका भी रोल होता है। तो मैं तो यही चाहूँगा बारीकी के लिए कहीं अच्छे से अवलोकन भी करा लिया करें कुंडली का। छात्र वर्ग के लिए ये महा शुभ अच्छा रहेगा। एम्प्लॉयज़ वर्ग की बात करते हैं, इस गवर्नमेंट में गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, प्राइवेट सेक्टर में हैं, ये महीना कहीं ना कहीं शुभ समाचार आपको दे सकता है। डरिएगा मत। आपके बॉसेस जो आपको कहीं दबाना चाहते हैं, कई बार ऐसा भी होता है, तो ये महीना भय से निकलने वाला है। इस महीने कुछ बड़ी सफलताएं, बड़ी उपलब्धियां आपको प्राप्त हो सकती हैं। यथा स्थान पर आपका स्थानांतरण हो सकता है जहां आप चाह रहे थे। कई बार ऐसा होता है ना भाई हम चाहते हैं हम यहाँ रहें, यहाँ तबादला हो जाए, यहाँ ट्रांसफ़र हो जाए, इस सीट से हट करके हम वहाँ चले जाएं, तो जोर लगाइएगा, कुछ ना कुछ इस महीने ऐसी उपलब्धियाँ भी आपको मिल सकती हैं। विदेश यात्राओं के योग खुल सकते हैं इस महीने, जो एम्प्लॉयज़ वर्ग कहीं विदेश जाना चाहते हैं। अब हम व्यापार सेक्टर की बात करते हैं। व्यापारी वर्ग के लिए भी ये महीना अच्छा है। शुरू का महीना कमज़ोर रहेगा, लेकिन 20-22 तारीख के बाद इस महीने में कहीं ना कहीं आपके व्यापार में अच्छे चांस हमें नज़र आते हैं। बड़ी यात्राओं के माध्यम से भी व्यापार अच्छा नज़र आता है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट की सुविधाएं इस महीने कुछ अच्छे से आपको सफलतम कहीं ना कहीं सोपान दिला सकती है। कमी कहाँ है? कमी है कि हमें विशेष तौर से जब हम कोई यात्राओं के माध्यम से कोई काम कर रहे हैं, टूर ट्रैवलिंग का काम कर रहे हैं, ट्रांसपोर्ट का काम कर रहे हैं या इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम कर रहे हैं, सावधानी, अंधविश्वास न करें, सतर्कता बरतें। राहु सप्तम भाव में विद्यमान है, मिथुन राशि के, मित्र राशि के, उच्च राशि के।
तो सफलता भी दिलाएंगे, लेकिन राहु फिर भी एक ऐसा ग्रह है, सर्पीला है ना, सांप की मुंडी, सांप डसने का काम करता। तो जरा सी भी लापरवाही हो गई तो दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है। इसलिए सोच विचार करके काम को करें। इंपोर्ट एक्सपोर्ट में माल लें, खरीदें, सोच विचार करके करें, खरीदें, लाभ होने की संभावना अच्छी है, बेफिक्र रहिएगा। दाम्पत्य जीवन की बात करते हैं। दाम्पत्य जीवन में थोड़ी कड़वाहट रह सकती है। सप्तम भाव में राहु हालांकि अच्छी राशि के हैं, लेकिन फिर भी इनका प्रभाव देखने में कई बार दाम्पत्य जीवन के लिए अशुभ ही रहता। वर वधू की जब कुंडली कन्या मिलाई जाती है, कुंडली मिलाई जाती है, सप्तम भाव के राहु भले ही उच्च के हों लेकिन अवॉइड करते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं। तो दाम्पत्य जीवन में आपको स्वयं मधुरता पैदा करनी है। सेक्स सुबह संदेह को जगह नहीं, जगह नहीं देनी है, किंतु परंतु ना करें तो आपका जीवन अच्छा रहेगा। शनिवार के दिन यदि इस महीने, वैसे तो श्राद्ध हैं, श्राद्ध में मंगनी आदि नहीं होती, नवरात्रों में की जाती है। उनतीस तारीख का प्रथम नवरात्र है और तीस तारीख तक ये महीना पूर्ण हो जाएगा सितंबर का। तो यदि मंगनी आदि सगाई आदि करनी हो, रिंग सेरेमनी करनी हो, किसी के साथ कोई बड़ा रिश्ता जोड़ना हो, तो कोशिश करें सितंबर में तीस सितंबर के बाद ही करें, या उनतीस तीस में भी कर सकते हैं, लेकिन तीस के बाद करें तो ज़्यादा अच्छी बात है। चौदह से लेकर के अट्ठाईस तारीख के बीच में कोई संबंध, रिश्ता, नया व्यापार, नया कार्य न किया जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की। स्वास्थ्य की दृष्टि से कोई बहुत बड़ी गिरावट नज़र नहीं आ रही है। चिड़चिड़ापन आपके मन में रह सकता है। क्रोध इस महीने थोड़ा सा आपको बढ़ सकता है। भाई क्रोध का संबंध भी तो आपके स्वास्थ्य से है। ज़्यादा गुस्सा करेंगे, ज़्यादा क्रोध करेंगे, चिड़चिड़ापन करेंगे, स्वास्थ्य पर असर आता है, खून जलता है ना, कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर आपकी शक्ति का ह्रास होता है, कमजोरी आती है। दूसरे लोग भी अच्छा नहीं समझते बहुत गुस्से वाले व्यक्ति को, है ना। तो गुस्से की मात्रा बढ़ सकती है। आप ठंडा कैसे रखना ये आपके अपने हाथ में भी है। छोटी छोटी बातों पर कलेश करने का प्रयास ना करें, तालमेल बिठाएं। कहना परम पूज्य गुरुदेव का कि परिस्थितियों के साथ यदि व्यक्ति तालमेल बिठा लेता है, वो व्यक्ति वास्तव में बादशाह से कम नहीं होता। कुल मिलाकर के धनु राशि से संबंधित, sagittarus राशि से संबंधित ये माह खट्टे मीठे अनुभवों के साथ शुभता लेकर के जाएगा, बीत जाएगा। सावधानी मैंने बताई है, वो रखें। नया काम उन दिनों में शुरू ना करें। और एक विशेष चीज और, इस महीने उपाय पर ज़रूर ध्यान दें। कई बार हमारी बातें आप सुनते हो, उपाय नहीं करते हो। उपाय पर ज़रूर ध्यान दें। बृहस्पतिवार के दिन आपको उपाय करने, क्योंकि आपकी राशि के स्वामी हैं गुरु। गुरु का रंग पीला, गुरु का दिन गुरुवार, बृहस्पतिवार, थर्सडे।
पाँच तारीख का थर्सडे, बारह तारीख, उन्नीस तारीख, छब्बीस सितंबर, इन चार दिनों में विशेष उपाय किए जाएं सितंबर के महीने में। क्या? केसर का तिलक जीभ पर, हर बृहस्पतिवार प्रातःकाल पहले मस्तक पर फिर जीभ पर केसर का तिलक जरूर लगाएं, अच्छा लाभ मिलेगा। बृहस्पतिवार के दिन पीले रंग की मिठाई अपने भोजन में जरूर रखें, चाहे बेसन का हलवा बनवा लें, थोड़ा सा बना लें, बना बनवा लें, बेसन का लड्डू, बेसन की मिठाई कुछ भी रखें। पीले रंग की मिठाई बृहस्पतिवार के दिन भोजन में जरूर लीजिएगा। सितंबर के पूरे महीने, खासतौर से इन चार तारीखों में, पाँच, बारह, उन्नीस, छब्बीस। और एक चीज़ और ध्यान रखें, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ जरूर करिए या सुनिए इन चारों तारीखों में, पाँच, बारह, उन्नीस, छब्बीस। देखो भाई, अब हम सोचें कि करना भी कुछ ना पड़े, सुनना भी कुछ ना पड़े, जिंदगी बदल जाए। पौधा भी सूख जाता है अगर उसमें पानी ना दे तो, है ना। एक पेड़ पौधे को भी पालते हैं, बड़ा हो जाए, बड़ा हो जाए, बड़ा हो जाए, और जब बहुत बड़ा हो जाता है तो देखो फिर तो व्यक्ति खड़ा हो ही जाता है। लेकिन जहाँ कमजोरी हो वहाँ सतर्कता की आवश्यकता होती है। तो पीला रंग का बाहुल्य बृहस्पतिवार के दिन जरूर बढ़ाएं। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ सुने या करें चार बृहस्पतिवार। ये महीना ईश्वर की कृपा से शुभता के साथ निकल जाएगा। हमारे ये कार्यक्रम अन्य धर्म से संबंधित लोग भी देखते हैं, तो हमने बताया पीला तिलक लगा सकते हैं, पीली मिठाई भोजन में ले सकते हैं। और एक चीज़ और, हर मजहब में एक पवित्र पुस्तक होती है, होली बुक। सब सारे कोई भी संसार का ऐसा मजहब नहीं है जिस मजहब में कोई उसकी होली बुक ना हो, पवित्र पुस्तक ना हो। आपकी कोई भी होली बुक है, कोई भी पवित्र पुस्तक है, एक किसी भी पवित्र पुस्तक का, अब हिंदू धर्म में तो देखो हम हम लोगों की तो बहुत होली पुस्तकें हैं, पवित्र पुस्तकें हैं, पुराण हैं, पुराण हैं, शास्त्र हैं, वेद हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं हम लोगों की। तो तो कोई भी एक ऐसी पुस्तक अपने बड़े को, बुजुर्ग को, चाहे दादा दादी, नाना नानी, काका काकी, मित्र, कोई भी हो, जो उसे पढ़े, सदुपयोग करे, तो एक कहने का मतलब एक धार्मिक पुस्तक, धार्मिक ग्रंथ केवल एक बृहस्पतिवार, या तो पाँच को या बारह को, उन्नीस को या छब्बीस को, किसी भी चारों बृहस्पतिवार में से, थर्सडे में से एक थर्सडे जरूर दीजिएगा। बस गिनती के तीन चार उपाय बताए हैं सितंबर के लिए, करके देखें, बहुत अच्छा लगेगा। और दर्शकों, ये तो थी वर्बली बातें, और अधिक गहराई में जाने के लिए, सटीकता में जाने के लिए, हर व्यक्ति की कुंडली अलग होती है, हाथ की रेखाएं सबकी अलग होती हैं, फिंगरप्रिंट अलग होते हैं, भाग्य सबका अलग होता है।
अधिक सटीकता में जाने के लिए अपनी जन्म पत्रिका, होरोस्कोप किसी मर्मज्ञ से अवलोकन जरूर करा लें। जन्म पत्रिका ना हो, डेट ऑफ बर्थ में कंफ्यूजन हो, समय में कंफ्यूजन हो, हाथ की रेखाएं किसी को दिखाई जाए, क्योंकि ये बातें तो हम सबके लिए आम कर रहे हैं, जिनकी भी धनु राशि है, sagittarus लगन है, सबके लिए कर रहे हैं। लेकिन आप केवल अपने लिए अगर कुछ विशेष चाहते हैं, आप जिन संकटों में जीवन जी रहे हैं, कष्टों में जीवन जी रहे हैं, या जो भी कोई आपके जीवन की समस्या है, उसका निदान के लिए आप किसी को भी अपना हाथ या कुंडली ज़रूर दिखा सकते हैं। समाधान ईश्वर की कृपा से ज़रूर प्राप्त होता है। आपने हमें सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कीजिएगा। हर महीने के ये उपाय और राशिफल जानने के लिए आप हमारा ये कार्यक्रम सुनते रहें, देखते रहें। हमारी पुरानी वीडियोस बहुत सारी हैं, नए नए तरह तरह के सब्जेक्ट्स के ऊपर हैं। आप पुरानी हमारी गैलरी में जाएं, पुरानी वीडियोस ज़रूर देखें। एक साल पुरानी, डेढ़ साल पुरानी, दो साल पुरानी, बहुत कुछ आपको वहाँ से मिलेगा। आपकी राशि क्या है? धनु राशि है। धनु राशि के स्वामी बृहस्पति हैं। हमने बृहस्पति पर बहुत आर्टिकल बोले हैं, आप सुनिएगा उनको। बृहस्पति कमज़ोर हो तो क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें हमने बताई हैं। आप हमारी पुरानी वीडियोस देखिएगा, आपको जो सब्जेक्ट अच्छा लगे टाइटल को देख करके सुना ज़रूर करें, नॉलेज बढ़ेगी आपको, बहुत सारी चीज़ें आपकी भ्रांतियाँ भी दूर होंगी। जो दर्शक कहीं दूर रहते हैं, आउट ऑफ इंडिया रहते हैं या इंडिया में दूर रहते हैं, मिलना चाहते हैं लेकिन दिल्ली नहीं आ सकते, उस स्थिति में आप हमारे संस्थान में फ़ोन करके कॉल अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं। उसके माध्यम से हम प्रयास करते हैं आपकी जो भी समस्याएं हैं उनको दूर करने का हम लोग प्रयास करते हैं। दर्शकों को समय हो चला है, इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। नमस्कार।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक।
प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
जिस वक्त मैं पहली बार गुरुजी से मिला, मुझे मिलते गुरुजी ने ये बताया कि आप यहाँ आए, बहुत अच्छा काम किया, नहीं तो आपको एक महीना बाद अस्पताल में भर्ती होना पड़ता। इन्होंने जो मुझे मंत्र दिया, आज उसकी बदौलत मैं आपके सामने खड़ा हूँ।
गुरुजी की बदौलत गुरुजी ने जो मंत्र दिया, मुझे अटैक तो आया लेकिन मुझे दवाखाना जाने की पड़ने की जरूरत नहीं पड़ी।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।